बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अध्यान के अंदर में इस वीडियो के माध्यम से हम लुसेंट फिजिक्स का एक्सरसाइज थी पढ़ेंगे काफी इंपोटेंट है अब्जेक्टि प्रस्तन है तो चलो स्टाट करते हैं और हाँ इससे पहले मैंने बहुत सारे लुसें अनू प्रस्त होता हôm आगे पढ़ेंगे लाट इक्सरसेज में तो धूनी तरण क्या होता है अनू ध्यरी होता है नेक्स्ट है हमारा निवन में से कौन सा कथन धूनी तरण के लिए सत्य है तो इसम्हें से क्या है दोनी की चाल कितनी होती है तीन सो बतिस मीटर परती सेकेंड यह important है और कितने temperature पे 0 degree Celsius पे अगर temperature increase होगा means temperature अगर बढ़ेगा तो speed भी क्या होगा बढ़ेगा यह याद रखना है temperature घटेगा तो speed क्या होगा घटेगा बहुत important person आपसे पुछा जाएगा कि धोनी का जो speed होता है वो उसका temperature पे क्या आफर पड़ता है तो temperature बढ़ने से धोनी का speed क्या होगा बढ़ेगा बहुत important है याद रखना इसको अंसर मड़ क्या हो जाएगा सही हो जाएगा इसके साथ यह सब भी पढ़ लेते हैं कि धोनी को धुर्वित नहीं क्या जा सकता है धोनी को धुर्वित नहीं क्या जा सकता है धोनी नीडवात में नहीं चलेगा ठीक ना तो यह दोनों क्या है गलत है और धोनी का चाल सबसे अधिक किसमी होता है तो वो होता है इस पात में ठीक ना इस पात में ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट है अब सरव क्या होता है अब सरव होता है बीस हर्ज से कम जिसको लोग नहीं सुन सकते हैं ठीक ना बीस हर्ज से कम और प्रासर्व क्या होता है तो बीस हजार हर्ज से अधिक बीस हजार हड़ से अधिक क्या विरती है ठीक ना लेकिन ध्यान रखना यह पर अनुप्रस्ट दिया है अनुध्य दिया है तो सॉंड हमेशा क्या होता है अभी हम पढ़े है अनुध्य होता है तो बना अंसर क्या हो जाएगा बीस हजार हड़ से अधिक अविरती की अनुध् तरंग है ठीक ना देखो यह तोनों सेम आप्शन दिया गया बस यहां पे था डिफ्रेंस है अनुप्रस्ट लाइट होता है धोनी नहीं होता है तो अबना अंसर क्या हो जाएगा डी बहुत इंपोर्टेंट है याद रखना है और सरब धोनी क्या होता है जैसे यह था अब सर हर्ज से आगे प्रस्ट होगा वैसे 20 हर्ज से लेके 20 हजार को 20 के भी लिखा जाता है नेक्स्ट प्रस्ट ने प्रासरब्य तरंगे मनुसे द्वारा क्या हो सकता है तो नहीं सुन सकता है मनुसे सुनेगा सरब्य सुनेगा या तो आप सरब सुनेगा नहीं प्रासरब्य सु किया था तो बो किया था गोल्डन ने किसने गैका फिर चमगादर that अंधेरे में उरता है कि उरता था um घोड़ते है प्रास्रब वितरंग चोड़ते हैं प्रास्रब वितरंग यह बहुत इंते लाइट यह सा 1 अबत इंपोटन-इंकtså जाता है जैसे हैब लोग मुश्यर को भागाने के लिए कोई मिंस stray माःते हो उस날 समय क्या होता है ताकी कि वह भागा जाता है तो उसमें क्गें क्या होता है के लिएक मसीन भी आता है तो में क्या होता है इल्ट्रा सुनिक तरंग होता हूँ ध्र धोनी तरंग नहीं चल सकती यह दोंडिक र होगा इस पास लुहा फिर में जल में और बाईयू में कभी-कभी आपको ईस के बाज दिया जाए तो सबसे अधिक मिंस पहले स्थान पे ठोस दूसरे अस्थान पर दर्ब और तीसरे अस्थान पर घैस निर्वात में चाल नहीं होता है और लाइट का ऐस्पीड जास्ट के UP O пока सबसे फास्ट निर्वात में उसके बाद होगा इसको हम लोग सुन सकते हैं तो मैने बता दिया है बीस हजार हट्ज से लेकि पीस हजार हट्ज तक यह हम क्या कर सकते हैं फिर outraग का वैग अगर भी दिया है अविर्टी अगर एंड दिया गया है और टरंग धर डेल्टा दिया गया है तो सम्झ्ध क्या होगा तुथ अधिऑ रवर एंडिता भी रवर एंडिटा वर यह सही है फिर अधारतल से दूर बिस्पोर्ट सुनए नहीं पड़ता है क्यों कि वहां पर बायू नहीं है बाई मंडल की अनुपस्थिती के कारण, आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये सही है, नेक्स्ट है, चमगादर अंधेरे में उड़ सकता है, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो क्या करता है, प्रासरब्र तरंग छोड़ता है, ऐसा कोई आप्सन में तो है नहीं, तो वे अत् तु है चोंदो है तो चमगादरों से इंफ्रा सोनिक तरंगे निक तो इनफ्रा उनिक निल्ट वोता है तिक ना तो यह हमारमों तो गर्हात हो गया यह सही है और गार सै यह सही है और अच्रके हो जाएगा शीड नेक्सट ऐसारग्वाईının में धोनी की चाल 332 मीटर प्रती सेकेंड होती है बिल्गुल सही है यदि दाब बढ़ा कर दूना कर दिया जाए तो यह दियान रखना है दाब का मिंस प्रेसर का सॉंड पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है तो 332 ही होगा हाँ अगर टेंप्रेचर रहेगा ताप रहता यहा करना है फिर धोनी की चाल अधिक्तम होती है धोनी की चाल सबसे फास्ट किसमें होगा इस पात में होगा इस पात और सबसे कम निर्वात में होता ही नहीं है नेक्स्ट है बादलों की बिजली की चमक से काफी समय बाद बादलों की गर्जन सुनाई देती है बिल्कुल सही है क्योंकि light का speed क्या होता है अधिक होता है परकास की चाल दोनी की चाल से बहुत अधिक होती है परकास की चाल दोनी की चाल से क्या होता है बहुत अधिक होता है वहारा अंसर क्या हो जागा डी सही है नेक्स है बायू में धौनी का बेग होता है शूरी बायू में धौनी का बेग होने पढ़ा 332 होता है ठीक ना तो लगभग दिया गया है तो 330 हम कर देंगे 330 मीटर पर और option आपके उसके according नहीं है याद रखना हो 232 होता है कफी close आपको option मिल सकता है next है ध्धोनी वैसे और अगर इसको सही करें तो 331.7 होता है ठीक ना क्योंकि अभी टेलेग एक्जाम होता है next है ध्धोनी का बेग कमान सबसे कम होता है ध्धोनी का सबसे कम किस में होगा किस में होगा गैस में होगा गैसमे क्योंकि ठोस में सबसे अधिक सबसे कम राइस में थो की बीस डिग्री सेल्टिग्रेट केताब पर किस माध्यम में धोनी की गती अधिक्तम होगी तो देखो पहले आपको ठोस पेट के साथ जाना है तो यह सब जैसे हवा ग्रेंड पानी तो हमाना क्या हो जाएगा लोहा अंशर हो जाएगा टेंप्रेचर कोई भी रहे माध्यम हमें भीशा थोस में ही है दीख होगा इस पाक में ही होगा ठीक अगड़ने के ट्रफ कॉंसा कख़न नहीं थैप सरफ यास Song genere का अध्रता बढ़ने से यह कि दोन्य का हो हो जाता है मैंने बता है यह कंसेप्ट रखो ताप बढ़ेगा तो बायू का बेग क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा ठीक है पहला वही लिखा है ताप मान बढ़ने से बायू में धोनी का बेग क्या होता है पढ़ जाता है यह सही है नेक्स्ट है बायू में धोनी का बेग द तो उससे कोई impact नहीं पड़ता है उसके speed पर जोड से बोलो को तो इसा नहीं होता है बहुत तेजी से आवाज चला जाएगा आवाज का जो sound का speed होता है वह उतना ही होता है तो यह भी हमारा सही है ठीक ना लेकिन आजरता बढ़ने पर बायू में धोनी का बेग कम हो जाता यह ये गलत है और हमन्सर क्यों नेक्स्ट वायू में ध्वनी का वेग क्या लिए तापमान के घटने से घटने से है an are और हमान क्यों हॉजाएगा जिए यह गवर है तो तबने का और इसने करता है और बाद में के परकास तरंग की चाल की तुल्ला में धोनी तरंगों की चाल बहुत कम होते हैं, ये गांछ दिख्या कर साहिए और Adhani क्या कर रहा है, एक ये वैख्या, क्या कर रहा है क्या। क्योंकि dukkha दिक है डिखा जाते है लेड़िस हमको क्या हो जाएगा ये सही है नेक्सट में प्राध्वनिक बीमान उड़ता है ध्यूनी की चाल से इता भी होता है ने सुपरसोनिक हुआ है थीक है तो सब क्या होता है ध्यूनी की चाल से बहुत अधिक फास्ट चलता है थेक न आंसर आवण के हो जाएगा सी पिर बस्तु के बेग तथा उसी माध्यम में उन्ही परिष्ठितियों में ध्वनि के बेक के अनुपात को तुछ ед मैक संख्या कहते लगतर कि मैक संख्या के कि संब्ध कि सफसे तू झी याद रखोगे तो डुध्ग को का पड़ियोग फिर मैं ऐसन्ऄ का कि भायू यान को टो participating अस्तर के मापक की इकाई है सौंट का मिनस्स दौनी का मापने का एक इकाई है डेसिवल स्थाहारन बातचीत से दौनी की तिब्टा होती है हम लोगी छोटा मिनस्स से पुसबचा के बात करना सिम्बल बात कर दिया जाता सै तो उसका diβ कितना होता है तो वो होता है तीस से चालिस डेसिबल तीस से चालिस डेसिबल फिर एक सो डेसिबल का सोर अस्तर निमन में से किसे से संगत होगा तो वो होता है किसी मसीन की दुकान के आगे वाला सोरगूल किसी मसीन से सोरगूल होता है वो क्या होता है जिसे जनेटर जल रहा ह तो वो क्या होता है 100 decibel होता है डीबी नेक्स्ट है ध्वनी के किस लक्षट के कारण कोई ध्वनी मोटी या पतली होती है तो वो क्या होता है तारतु है पीच के कारण फिर पुरुसों की अपेक्चा महिलाओं की अवाज अधिक तिक्षिन होती है क्योंकि महिलाओं की अवाज क्या होता है तरत अधिक होता है पीच अधिक होता है पीच अधिक होने से अवाज क्या होता है सुरीला और पतला होता है ठीक है दूर तक जाएगा अवाज फिर है एक यूबक पुरुस की आवाज की तुलना में छोटे बच्चे की आवाज अधिक प्रियल सेम लोजी के इसमें क्या होता है बच्चों की आवाज का तरत्व की तुलना में अधिक होता है जिसका आवाज जितना पतला होगा उसका तरत्व क्या होगा या पीच क्या होगा उतना ही अधिक होगा नेक्स्ट अमारा है इस्तरियों की आवाज की आवेर्थई क्या होती है ठीक ना ये हर्ज क्या होता है आधिक होता है कि उसमें के देखो जब कोई नकल करता है कोपी करता तो तो सब कुछ Sam होता है ताल्त वहापर वलता हुआ गुनता हुआ सब कुछ स्यम होता है बस धृणी का गुंता से आप डिफ्रेंस कर सकते हुए ठीक तारत तो सबसब नेक्स्ट इमलिकित में से कौन सी घटना धोनी तरंगों के लिए प्रद्रिसित नहीं किया सकती है तो हमने पढ़ा है कि धुरुबन नहीं होता है कोस्चन नमर टू अगर आपको याद होगा तो उसके ऑप्शन में दिया गया था कि इन में से कौन सा नहीं ह होगा तो उसमें धुरूबन दिया गया था ठीक न? धूरूबन धूरूबन का धुरूबन नहीं होता है याद रखना है फिर धूर टिबरता की डेसिबल की वह अधिकतम सीमा जिसके ओपर ब्यक्ती सुन नहीं सकता है तो वह क्या है? में पाइन्चानवे डेसिबल से अध का वाज होता है धॉर परदूसन फिर इंजदी का आती हुई की CT की आवाज बढ़ती आती है जबकि दूर जानने से की CT क्योंज घटती जाती है क्या होता है Doppler का परवाब क्या होता है बहुत important है 10 प्रस्त हुद द्प्लर को प्रवाँ कि डरातल पर दो बयक्ती एक दूसरे से बाच्चीत नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्या होता है वहां पर बाइू मंडल नहीं है और बाइू मंडल नहीं है तो सॉंट भी नहीं ज़ा पाएगा injuryण प्रकास और ध्वनी धुनों में घटित नहीं होती है, तो वो क्या होता है?", ध्रूबण. चिलाते 시 rightly हमेशा हाथ glacier को मुह के समिझ प्रकता है, क्यों, क्यों क्यों क्या होता है उससे ध्वनी हivi क्या होता है do is वेकिन उसके according क्या होगा इस स्थिति में ध्वनी उर्जा सिर्फ एक ही दिशा में इंकित होती है मुह के पास ऐसा करके लगा दिया यह होड़न देखते हो कि उसमें इस से पक्या जाता है क्या होता है ध्वनी एक ही सेड में निकलेगा तो बहुत दूख तक जाएगा ठीक न और ध्वनी के प्राबरतन के लिए सर्फेस कितना चाहिए सत्रह सेंटे मीट सब्सक्राइब टिक ना यह इंपोर्टेंट है याद रखना बहुत पुछा जाता है और कान पे जो वह इंपक्ट होता है कितने दिलों तक राता है वन बट्टे दस सेकेंड यह दोना आप चलो नेक्स प्राइब देखो असपष्ट परती ध्वनी मिंस एक को सुनने के लिए प्राबरतक तल वह ध्वनी सुरूत के बीच नियुनतम बताया थे पूछ दिया गया है तो नियुनतम दूरी कितनी होनी चाहिए सत्तरह मीटर सत्तरह मीटर आंसर क्या हो जाएगा डी र परती ध्वनी को सुनने के लिए मूल आवाज और परती ध्वनी के बीच का समय अंत्राल क्या होना चाहिए तो मैंने बताया था एक वर्टे दस से अधिक होना चाहिए और यहीं से यह भी याद रखना कि अगर कोई बोलता है तो हमारे कान पर कोई भी सॉंड कितना देर त तो उसमें ऐसा ओप्षन था ठीक ना जीरो पॉइंट बन सेकेंड तो कंफ्यूज नहीं करना है ठीक ना जो आपको उप्षन होगा उसके ठीक लगा होगे नेक्स्ट है मारा अच्छे ऑडिटोडियम ऑडिटोडियम होता है जहां पर समपधित किया जाता है क्लेज में होत दोनी का परभाव मानव के कान पर कितने समय तक रहता है तो वह दस सेकेट फिर दोनी तरंग किसके कारण परति दोनी उत्पन करता है तो वह क्या करता है प्रावरतन के कारण प्रावरतन के कारण आंसर सी एक बेक्ती को अपनी परति दोनी सुनने के लिए प्रावरतक तल स से कितनी दूर खरा रहना चाहिए तो 17 मीटर पढ़ेते हैं नहीं तो 56 फीट 17 मीटर या 56 फीट अच्छा आप मुझे कमेंट रोक्स बताओ कि एक मीटर में कितना फीट होता है इंपोटेंट है नेक्स्ट है स्टेथो एसकोप द्वनी के किस सिध्यान पर काड़ी करता है तो वह भी करता है प्रावर्तन प्रावर्तन फिर प्रति ध्वनी तरंग के डैस के कारण उत्पन होता है फिर से सेम कुस्च्चन प्रावर्तन के कारण प्रति द्वनी क्यों होता ह के बीच समंद का परतिपादन किस ने किया था किस ने था सेविन ने, गुणिहिन हौल ऐसे डेडित हौल का अनुकरन काल क्या होता है, सुनिस से कन्ड कुछ हुआ रहा था, सुनिस सेकंड कुछ भी नहीं, ठीक ना, यह सही है. फिर जब सेना पूल को पार करती है, तो सैनिक को कदम से कदम मिला कर ना चलने का निर्देश दिया जाता है, क्योंकि उसे क्या होता है, पूल टूट सकता है, ठीकि ना, क्यों टूट सकता है, क्योंकि पैरों से उत्पंद होनी के अनुनाद के कारण पूल टूटने का खत्रा रहता है, आप रोज से उत्वंद होनी के अनुणाद के कारण पुल टूटने का खत्रा डाता है इसके कारण कहा जाता है सैनिकों को कदम से कदम नहीं मिला कर चलना रहता है था ना मैंने क्या हुज जागा B यह प्रस्ट उल्टा पुलटा करके पुछा जाता है इसलिए आप दोनों लाइल को याद रखो सही से फिर हम रेडियो की घुन्टी घुमा कर विबिन स्टेशनों के काडिक्रम सुनते हैं वो संभब है अनुनाद के कारण ठीक ना अनुनाद के कारण नेक्स्ट है कहा जाता है जब तांसियन गाना गाता था तो खिरकी और काच के गिलास टुकरे टुकरे हो जाते थे यदि ऐसा संभब भी हो तो दोनी के किस गुन के कारण होगा तो देखो जब दोनी से कुछ तूटने उटने का बात हो ना तो वो होगा अनुनाद नेक्स्ट है जब हम जल के नीचे सुराही भरने के लिए रखते हैं तो जैसे जैसे सुराही भरती जाती है वैसे वैसे हमें 20S परकार की दोनी सुने देती है बिल्कुल सुने देती है तो उसका कारण के है उसका भी कारण है अनुनाद अनुनाद रेडियो के समस्वरन अस्टेशन उधारन है ये भी क्या हो जाएगा अनुनाद नेक्स्ट है जब किसी अस्थान पर दो लोड़े स्पिकर साथ साथ बजते हैं तो किसी अस्थान भी सेश पर बैठे सुरोता को उनकी धोनी नहीं सुने देती है समस्थान अस्थान पर उच्छे प्रकास घर लाइठ हास बनाया जाते है जहां से बड़े बड़े साइरन बजाकर जहाजों को संकेत भी जाते हैं कभी कभी जहाज निरव छेत्रे मिन साइलेंस जोन में पहुंच जाता है आवाज नहीं जापाता है जहां सेरन की धोनी नहीं सुने देती है यह निरव छ्षेत्रे धोनी तरंगों के किस गुन के करण तो वहced क्या होगा ब्यत्य करन जहाँ पर सौंड नहीं पहुंच पायेगा ना सैलेंट जोन जिसक्ते स नहीं है परंदू उसकी आबाण जे सुन सकते हैं. इसका मुख्य कारण क्या होगा? तो वह क्या होगा? वीवर्तन, वीवर्तन को वियती करन्द से COVID-19 नहीं करना ठीक न? इसमें क्या होता है, संड् fare नहीं सुनाए देगा, और इसमें क्या होता है, संड, सुनाए देता किसे धोनी से फिर वही डिफिनिशन में स्रियल गाड़ी जाती है तो सिटी अधिक होती है फिर कम होती है तो यह सब दिया गया यह क्या होता है डॉप्र प्रभाब पहले भी रिप्टेट प्रस ने यह नेक्स्ट है इसमें आपको कफ़ों पर विचार करना है कम लंबाइक की बांसरी से निमन अविड़ती की तरंग उत्पन होती है नहीं बहुत ज़धा ही होता है कम लंबाइस सही क्या होता है आदिक होता है यह फिर फीर दोनी सैलों में केवल स्वरी कोबल है अनुधेडिये परतियस्त तरंगों के रूप में प्रगामी होती है तो यह सही है हमरा किलो मीटर की उचे पर मार्ग एक पर जा रहे बायुयान की चाल अधिक होती है तो कोई फिक्स नहीं यादी की होना चाहिए यह ठीक ना दोनों सेम ही होगा यह गलत है नेक्स्ट है धुनी की गति प्रावर्ति माद्धियम से ताप पर निर्फड करता है हाँ ताप में आपको वीचार करना है इसमें बिस्तित रूप से पढ़ जोकते संगीत कार स्वरगराम जिसे ट्विटोनी स्वरगराम कहते हैं साथ आवेर्थियों बाले होते हैं हाँ आप सुने होंगे साथ धून होता है नेक्स्ट है स्वर्गी की आवेर्थि पांशो बारा हर्ज ह होती है तो इसके सही है नेक्स्ट निमलखित में से किस पर प्रकार की तरंगा करुंग रात्री ध्रिस्टी उपकरन में किया जाता है तो रात्री में क्या जाता है उberक्त तरंगा अब रखत तरंका निम्लखित में से किस एक में ध्वनी चाल सबसे अधिक होगी तो सबसे अधिक होगा किस में ठोस इसमें क्या है लकडी में ठीक ना लकडी में देखो 100 डिग्री पर बायू कर दिया फिर भी क्या है ठोस में अधिक है तो यह याद रखना सबसे अधिक क्या होता है इस पात में ही होता है ठोस में अधिक होता है नेक्स्ट है धोनी के सरोत वह पड़ावर्ती सतह के बीच नियुन्तम दूरी कितनी होनी चाहिए तो पड़ावर्ती सतह मिंस इको की बात की जारी तो कितनी होनी चाहिए सत्तरह मीटर सत्तरह मीटर फिर एपिटेट प्रस कौन सी तरंग सुन्य में सनरचन नहीं कर सकता है सुन्य मिन्स होगा है निर्वात ठीक ना निर्वात में नहीं कर सकता है धोनी नेक्स्ट प्रस्ट है इस में दिया गिया है भी, A लिखा है भी, डबलू, V,S, कलम सब मिन्सew वायू है यह जल दे दिए इसको और इस्पात दे दिए इसको, ठेकर ना? यहीं है इस पात. इसका真 इलेकर हो गा, इस पात का, मिन्स भी ऐस, सबसे अधिक होगा, ठीक ना तो, हमरा अनसर ए से ही है, भी एस यहाँ पर लिखा है, फिर भी डबलू, सबसे धिक इस पात में, फिर जल में, और फिर वायू में, नेक्स ड्वनी गुजर सकती है, दो वह है, निरवात, निरवात, अनसर टी, फिर एक इस्तिरी की आवाज का पुरुस की आवाज से अधिक तिक्ष्ण होने का कारण क्या है यह भी पढ़ चुके है क्या होता है उसका उच्छ आविर्थी होता है उच्छ आविर्थी है हाई फ्रिक्वेंसी नेक्स्ट है सबसे अधिक तिब्रता की ध्वनी उत्पन होता है त को सॉणीं के जर्ज़र हैं अंसर क्या हो जा गा सी एकॉस्टिक प्पिजान की एकॉस्टिक के अंतर मैं करते हमें दोग देसिवल होता है तो डेसीवल क्या होता है धोनी अस्तर का मापक धोनी अस्तर का मापक अंसर भी धोनी का बेग अधिक्तम होता है किसम होता है लोहे में जब धोनी तरंग चलती है तो वे अपने साथ ले जाती है तो अपने साथ उजा ले जाती है इनर्जी होता है किसी भी चीजिए सब कुछ झाल झाल